आज की तारिख में कठिन हो गया है वैवाहिक रिष्टों का निर्वाह करना। भारत में पती-पत्नी के रिष्टे में दरार की मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। हाल के एक आकड़े के अनुसार दोहजार इकिस में देश भर में यो फैमिली अदालतों में डाइवर्स के जो मामले करीब पांच लाक थे। दोहजार तेश में ये बढ़कर आठ लाक से अधिक हो गए हैं। आकड़ों के अनुसार फैमिली कोट में जितने मामले निप्टाये जाते हैं। उत्ते ही नए दर्ज हो जाते हैं। तलाक के बढ़ते मामले एक बड़े सामाजिक बदलाव की और इशारा करते हैं। और कहीं हमारे सामाजिक धांचे को ज्वस्त करने के तरफ ये प्रियास है। क्यूं ऐसा हो रहा है। इसके लिए सबसे बड़ी चीज है बढ़ता हुआ स्ट्रेस। मॉडन जीवन में स्ट्रेस चारो तरफ है। सामाजिक दवाव, प्रोफेशनल डिमांज, शादियों को वभाहिक रिष्टों को बुरी तरह से एफेक्ट कर रहा है। यह जीवन पार्टनर के बीच में समस्याओं को प्रभावित कर सकता है फाइनेशल प्रेशन, आर्थिक दबाव, पैसों की कमी, जरूरत से ज्यादे अच्छाएं। फाइनेशल स्टेबिलिटी का सामना करना जीवन साथियों की बीच बड़ा टक्राव का कारल बन गया है। बदलते सामाजिक मान और सम्मान समाज में बदलते मान और सम्मान इसमें भी देखा कि हमारे संस्कृति परिवर्तन हो रहा है। हम परंपराओं अपनी संस्कृति को एफेक्ट होता देख रहे हैं। बहुत सारा बदलाव आया है। जीवन साथि एक दूसरे के साथ सामंजिस्थापित नहीं कर पाते हैं। अपने को अस्पर्थ पाते हैं। और क्योंकि लड़कियां बराबर का कमाने लग गई हैं। उनमें उतनी टॉलरेंस भी नहीं है। टॉलरेंस तो दोनों को ही आनी चाहिए। खाले लड़की को टॉलरेंस करनी है। और लड़का जो मनमाही कर सके ऐसा नहीं होता है। आजकल की पीड़ी में व्यक्तिकत स्वतंत्रता स्वतंत्रता बहुत बाते की जाती है। यह समझ आती है कि अगर रिष्टा उनकी सुभा, उनकी उमीदों, उनकी सपनों पर खरा नहीं उतरता है। तो साथ रहने की साथ अलग हो जाना ही अच्छा है। बिग क्मिनिकेशन गैप। परस्णालिटी ऐसी होती है कि अपना जो बात करनी चाहिए। समझ कर बात करके जो उसको डिप्टारा किया जा सकता है, वो उसको संजोए रहते हैं। और अपनी भावनाव को प्रगट नहीं करते, दूसरों की भावनाव को समझने की कोशिश नहीं करते। तो यह बड़ा सा क्मिनिकेशन कैप होगी है। धार्मिक और समाजिक दबाव भी है। मैं समुझती है कि यहां पर पैरेंट्स को दो बच्चों को बीच में इंट्रफियर नहीं करना चाहिए। परिवार या समाज को यह देखना है कि इस डाइवोर्स की जो रेट्स इंक्रीज हो रहे हैं उसको किस तरह से कम किया जाए। हम लोग को उनको निभाने के लिए प्रेडित करना चाहिए। और इसमें काउंसलिंग का भी बहुत बड़ा रूल है। आधुरिक प्रनाल्यों की भी कमी है। शादी में सही क्या है काउंसलिंग की सपोर्ट नहीं है फैमिली की सपोर्ट नहीं है। तो सरह से देखा गया है कि आज की तारिख में कठिन हो गया वैवाहिक रिष्टों को निभाना। इसमें अगर बच्चा बीच में आ जाए तो दोनों लोगों का उत्तरदायुत बढ़ जाता है। वहाँ एक साजा उत्तरदायुत है। इसके लिए किसी एक पक्ष को पूर्ण रूप से दोशी ठहराना उचित नहीं होगा। तालियां तो दोनों हाथों से बसती है। अब प्रश्ण है कि सामाजिक सांस्क्रतिक प्रश्भूमी में जो ये बदलाव आ रहा है समाज में ये चुनौती पूर्ण है और इसको सभी को मिलकर खीक करना होगा। संबंधों का बाजारी करना करें। आने वाली पीड़ियां इसको बहतर समझें। ये समाज और देश के लिए अच्छा नहीं है।